स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम नाइन्थ क्लास के मैथ सब्जेक्ट के chapter number six lines and angles की एक्सरसाइज सिक्स पॉइंट टू कर रहे हैं। हमारे सामने question number three, in figure if A B is parallel to C D, जो ये लाइन है ए बी जो है वो सी डी के क्या है, पैरेलल है, and E F is perpendicular, E F is perpendicular to C D, C D के ऊपर परपेंडिकुलर है, तो ये नाइन्टी डिग्री का हो जाएगा। एंगल जी ई डी, ध्यान दीजिए एंगल जी ई डी, ये वाला जो पूरा एंगल है ये हमारा कितने डिग्री है, one twenty six degree. Find angle A G E, हमें ये बताना। चलिए एक एक करके बताते हैं, बहुत आसान सा क्वेश्चन है। सॉल्यूशन देखिए, गिवन that हमें क्या क्या गिवन है कि A B is parallel to C D and E F is perpendicular to C D. Angle G E D जो है वो वन ट्वेंटी सिक्स डिग्री दिया हुआ है हमें, ये वन ट्वेंटी सिक्स डिग्री दिया हुआ है। अब ध्यान दीजिए ये वाला जो एंगल है ये दो लाइनें पैरेलल हैं और ये वाला एंगल और ये वाला एंगल आपस में क्या होंगे, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स होंगे। ये ऐसे है, ये लाइन ऐसे है, तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल आपस में अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स होंगे। तो angle A G E, A G E is equal to angle G E D, angle G E D alternate interior angles. अगर अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स हैं तो जी ई डी की वैल्यू तो हमारे पास कितनी है, one twenty six degree. So angle A G E की वैल्यू हमारे पास वन ट्वेंटी सिक्स होगी। ये हमने फाइंड आउट कर दिया पहला पोर्शन। इसके बाद सेकंड हमने निकालना G E F, G E F means मुझे ये वाला एंगल चाहिए सिर्फ इतना। अब अगर यहाँ से मैं टोटल की बात करूँ, टोटल मेरा वन ट्वेंटी सिक्स डिग्री है, उसमें से अगर हम ये नाइन्टी माइनस कर दें तो यही तो बचेगा, ये वाला माइनस कर देते हैं एंगल। नाउ हमें निकालना angle G E F, G E F this is angle G E D. Angle G E D में से क्या माइनस कर दूं मैं, angle F E D, angle F E D, इस पूरे में से एफ ई डी माइनस कर दीजिए। एंगल जी ई डी हमारे पास कितना है, वन ट्वेंटी सिक्स, ये तो हमें हमने निकाल दिया अभी, जी ई डी हमें गिवन ही था, वन ट्वेंटी सिक्स ये गिवन था। एंगल एफ ई डी हमारे पास कितना है, नाइन्टी डिग्री, क्यों, क्योंकि E F is perpendicular to C D है। वन ट्वेंटी सिक्स में से नाइन्टी अगर आप माइनस करेंगे तो ये हमारे पास कितना हो जाएगा, थर्टी सिक्स डिग्री। तो इसकी वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई, थर्टी सिक्स डिग्री। ये हमारा कितना है, one twenty six. So angle G E F जो हो गया वो हमारा कितना हो गया, थर्टी सिक्स डिग्री हो गया। ये हमारा सेकंड पार्ट भी हो गया इसका। थर्ड पार्ट क्या है, angle F G E.
F G E, मतलब मुझे ये वाला एंगल चाहिए। अभी बहुत ही आसान है, ये और ये, इन दोनों का सम कितना होगा, 180 होगा। Now angle A G E plus A G E plus F G E plus F G E is equal to 180 degree. ये 180 डिग्री क्यों है? क्योंकि ये लीनियर पेयर बना रहे हैं, linear pair sum 180। Now what is A G E? A G E हमने फाइंड आउट किया था 126, सो 126 plus angle F G E is equal to 180 degree. ये इधर जाके माइनस कर दीजिए, F G E is equal to 180 minus 126 which is equal to 54 degree. तो ये हमारा क्या हो गया, 54। बहुत ही आसान सा था, तीनों के तीनों पार्ट बड़े आसान थे। चलिए अब नेक्स्ट करते हैं question number 4। In figure if P Q is parallel to S T, ये लाइन इस लाइन के पैरेलल है। P Q R, P Q R is angle 110 and angle R S T is equal to 130। Find angle Q R S. ये एंगल हमने फाइंड आउट करना है। देखिए यहाँ पे हमने कुछ अपनी तरफ से ड्रा कर लेना है। ये हमने एक लाइन ड्रा कर ली parallel to P Q, P Q के पैरेलल होगी तो एस टी के भी होगी। Let this is M and N. Solution देखिए, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। Given P Q is parallel to S T, angle P Q R is equal to 110, angle R S T that is equal to 130। Let और let draw M N parallel to M N parallel to P Q which is parallel to S T. तो आपस में ये सारे क्या हो जाएंगी, पैरेलल हो जाएंगे। अब अगर पी क्यू और एम एन पैरेलल है तो 110 और ये वाला जो एंगल है this plus this P Q R M R Q, इन दोनों का सम क्या हो जाएगा, 180 हो जाएगा। Now P Q is parallel to M N, so angle P Q R plus angle Q R M is equal to 180 degree. इन दोनों का सम 180 डिग्री हो गया। क्यों हो गया? Sum of co interior angles, co interior angles, ठीक है। लेकिन पी क्यू आर की वैल्यू तो हमें कितनी दी हुई है, 110 plus angle Q R M that is equal to 180। So angle Q R M की value 180 minus 110 which is equal to 70 degree. तो ये वाला जो एंगल हमारा आ गया ये कितना डिग्री हो गया, 70 डिग्री। क्यू आर एम की वैल्यू हो गई 70 डिग्री। सिमिलरली इन दोनों का सम भी हमारे पास कितना होगा, 180 डिग्री होगा। As, uh, S T, S T is parallel to M N, so angle R S T plus angle S R N, S R N, इन दोनों का सम भी कितना होगा, 180। Sum of co interior angles, co interior angles 180 होता है। आर एस टी की वैल्यू कितनी दी हुई है, 130 plus angle S R N which is equal to 180। ये इधर जाके माइनस हो जाएगा, S R N is equal to 180 minus 130 which is equal to 50 degree. S R N की वैल्यू यहाँ पे ये वैल्यू मेरे पास कितनी आ गई, 50 डिग्री हो गई। हमें तो एंगल क्यू आर एस निकालना था। अब इन तीनों का जो सम है this plus this plus this, ये क्या हो जाएगा, 180 हो जाएगा। Now angle Q R M plus angle Q R S, Q R S plus angle S R N is equal to 180। Sum of straight line angles, एक स्ट्रेट लाइन पे जितने भी सम्स बने, अ, एंगल्स बने उनका सबका सम कितना होता है, 180 डिग्री होता है। अब क्यू आर एम की वैल्यू ऊपर कितनी थी, 70 degree plus Q R S हमारा कितना था, हमने फाइंड आउट करना है। Q R S and S R N की वैल्यू हमारे पास कितनी आई, 50 degree is equal to 180। 70 plus 50 उधर जाके माइनस हो जाएगा। सो एंगल क्यू आर एस की वैल्यू 180 माइनस 70 माइनस 50, 70 और 50 120, दैट मीन्स ये कितना रह जाएगा, 60 degree. So angle Q R S का आंसर हमारे पास कितना हो गया, 60 डिग्री। यही हमने फाइंड आउट करना था। चलिए, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में अगले क्वेश्चंस के साथ मिलते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।